बिहर सिक्षक भरती को लेकरके एक बहुत बड़ा कन्फियोजन बना हुआ है और वो कन्फियोजन है आपका डियलेड माक्सिट ये सर्टिफिकेट को अपलूड करने से संबंदित उसी के बारे में अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे आप सभी का बहुत बहुत स्वाग में थी इसी नोटिस को लेकरके कहीं न कहीं जो है एक भारी कन्फियोजन जो है वो बना हुआ है और उसके बाद सभी जो बीटीसी डियलेड वाले जो इस्टुडेंट्स है फ्राइमरी की बात करें या साथ में अगर हम बात करते हैं आपके जो बीएड वाले में लॉग इन करने के उपरांत डिप्लोमा इन एलिमेंटरी एजुकेशन या डियलेड समंद्धी प्रमाडपत्र या अन्य को अप्लोड कर सकते हैं बस ये लाइन और उसके बाद जो दूसरी लाइन जिसकी शुरुआत होती है वो कहां से है यह किसी अभियर्थी द्वार बेड के प्रमाडपत्र को अप्लोड किया गया है एवं डियलेड का प्रमाडपत्र भी अगर वो धारित करते हैं तो वे डियलेड का प्रमाडपत्र अप्लोड करेंगे मतलब दोनु चीजों को अगर आप पढ़ेंगे आपके उपर वाले को इतना ही पढ़ेंगे तो आप किया हुआ है कई स्टूडेंट थे जिन्हों ने अपने अलिजबिल्टी में बीएड लगा दिया था चुकि आप सभी को पता है कि बीएड पर जो है वो खत्रे की घंटी लगातार जो है वो आपकी लटक रही है बज रही है जो भी आप कहले ऐसे में एक सप्ता हमें वो भी क आप उसको बीटीसी या डियलेड कर दीजिए ये किसके लिए है जिन्होंने बीएड बीटीसी या डियलेड दोनों की डिगरी ले हुई थी लेकिन बीएड को अपलोड कर दिया डॉक्मेंट की रूप में कब जब वो फॉर्म बर रहे थे अब यहाँ पर कई कुछिपसांब्यु वो खुद परेशान हैस्ट परmole करना है। आपको यह काम बिलकुल नहीं करना है अगर आइसा करना हो तो पहले भरवायй थे पहले आपसे अपलोड करवाए है उसका क्या मतलब है मतलब है डिलेट के सर्टिफिकेट कैसे अपलोड करें तो भाई आप एक बार पहले कर चुके हो आप एक बार वहां पर आपने ग्रेजुएशन 50% मार्क्स जो भी है आपने वह सलेक्ट कर लिया है उसके बाद अब उसमें कोई दिक्कत समस्या नहीं होनी चाहिए फिर से कभी डाकुमेंट अपलोड नहीं होता है कि एक्जाम हो गए आपका फिर से वह डाकुमेंट अपलोड कर वा रहे है तो यह उनके लिए है जिन्होंने बीट बीटी से दोनों डिग्री ली हुई है अभी भी अगर आपको लगता है यह माली जी आपने अपलोड कर दिया है डियलेट का सर्टिफिकेट फिर से आपने किया हुआ था फिर से कर दिया तो कोई इशू दिक्कत नहीं है लेकिन वो आपको नहीं करना है यह चीज़ ध्यान रहे कोई और सवाल अगर आपको लगता है कि है तो कॉमेंट सेक्शन मे लिखिएगा हमारे लिए शुकुरे आप सभी का